नमस्कार, Usha Family Channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में तीजा के समय बहुत सारे पकवान बनाए जाते हैं, ठेठरी, खुरमी, अनारसा, गुजिया। तो मैं आप लोग के साथ अनरसा की रेसिपी शेयर करूंगी जो बहुत ही अच्छा लगता है। तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ शुरू से लास्ट तक।
अनरसा बनाने के लिए मैंने चावल को सात आठ घंटों के लिए भिगो के रख दिया था। आप चाहे तो बासमती चावल, चाहे एच एच एम टी चावल, चाहे कोई भी मोटा वाला चावल ले सकते हैं। चावल अरवा होना चाहिए। और मैंने इसी गिलास से एक गिलास चावल लिया था, जिसे मैं भिगा ली अच्छे से धो के और साफ़ पानी से। तो चावल हमारा भीग गया है। अब मैं इसका पानी निकाल दूँगी। तो एक चलनी में हम चावल को डाल के और हम उसका पानी छान लेंगे। तो पानी पूरा निकल गया है चावल का। अब हम इसे एक सूखे कपड़े पे पंखे के हवा के नीचे इसे सुखाएंगे। हमें धूप में नहीं सुखाना है इसे। पंखे के हवा में एक से दो घंटे तक हम इसे सुखा लेंगे तो इसका पानी सूख जाएगा। तो मैं इसे एक कपड़े पे फैला दे रही हूँ। जितना पतला फैलाएंगे उतना जल्दी सूख जाएगा इसका पानी। तो देखिए चावल का पानी पूरा सूख गया है। आपको देखने में लग ही रहा होगा कि पानी पूरा सूख गया है। अब इसे एक मैं बर्तन में रख ले रही हूँ। इधर मैं खलबट्टा में, ये खलबट्टा है दोस्तों, इसी में मैं चावल को कूटूंगी। आप चाहे तो मिक्सी में कूट ली, पीस लीजिएगा। आज मैं बिल्कुल देसी तरीके से अनारसा बनाऊंगी। तो गांव में इसी तरह से बनाया जाता है, लेकिन आजकल तो सब कोई मिक्सी में पीस लेते हैं क्योंकि इतना समय किसी के पास नहीं रहता है कि खलबट्टा में कूटे बनाए। तो मिक्सी में दो मिनट में हो जाता है। तो मैं आज बिल्कुल देसी तरीके से बना रही हूँ। तो देखिए आधा कूट गया है, तो मैं इसे और भी कूट लेती हूँ। तो मैं कूट ली हूँ और इसे एक छन्नी से मैं छान ली हूँ। तो जो मोटा भाग है वो निकल जाएगा। और बिल्कुल हमें एकदम पतला महीन पीसना है चावल को। तो इधर मैं करीब सौ ग्राम चीनी ली थी, पीसी हुई चीनी, इसे डाल रही हूँ और हमें इसे मिलाना है, क्योंकि जो चावल में नमी था और तो उसी से चीनी पिघलेगा। तो हमें पहले इसे चीनी डाल के, जो पीसी हुई चीनी है इसे डाल के अच्छे से मिलाना है।
तो देखिए जो चावल में नमी था, इसके वजह से हमारा जो चीनी था वो घुल गया है। तो देखिए ऐसे हो गया है। अब हम इसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। आप तेल की जगह घी भी ले सकते हैं और पानी से भी इसे गूंद सकते हैं। तो मैं तेल और पानी का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो सिर्फ पानी में भी गूंद गूंद सकते हैं इसे और चिकनाई के लिए दो चम्मच बस तेल डाल सकते हैं। तो मैं इसमें दो चम्मच पानी डाल दी और जो हम तेल और पानी डालेंगे उसे हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है, एक साथ पूरा नहीं डालना है, नहीं तो ये बहुत ही गीला हो जाएगा। तो हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही तेल और पानी को डालना है और मिलाते हुए जाना है। फिर मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ। इसी तरह से आप बनाएंगे तो आपके अनरसा बिल्कुल भी बिगड़ेगा नहीं, बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। आप अनरसा के आटे को सिर्फ तेल से भी गूंद सकते हो। मैं तेल और पानी दोनों का यूज़ कर रही हूँ। इसे तेल से भी सिर्फ गूंधा जाता है। मैं रिफाइंड तेल और पानी ली हूँ। मैं दोनों को मिला के ही गूंद रही हूँ। तो इसे सिर्फ पानी से भी गूंधा जाता है और चिकनाई के लिए थोड़ा सा तेल डाल देते हैं, जैसे दो चम्मच, और फिर इसे सिर्फ तेल से भी गूंधा जाता है। तो आपको जैसा अच्छा लगे वैसा गूंद सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा से आटा गूंद के तैयार हो गया है। अब मैं इसे 20 मिनट के लिए ढक के रख दूंगी ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। तो मैं ढक के रख देती हूँ। इधर देखिए 20 मिनट हो गया है। तो मैं आटा को थोड़ा मिला मिला के अच्छे से गूंद लेती हूँ ताकि और अच्छे से चिकना हो जाए। तो आटा हमारा बिल्कुल एकदम सॉफ्ट बन तैयार हो गया है। आप इसी तरह से आटे को गूंधिएगा, बिल्कुल सॉफ्ट एकदम चिकना। तो इधर मैं आटे में से एक छोटा सा टुकड़ा तोड़ के इसे हथेलियों के बीच में रख के गोल गोल कर लेती हूँ। आप चाहे तो किसी भी आकार में बना सकते हो, लंबे, गोल, चकोन। और मैं इसे तिल में लपेट लेती हूँ। आप तिल के जगह खसखस भी ले सकते हो। और इसे मैं एक प्लेट में रख देती हूँ। और फिर मैं एक छोटा टुकड़ा लेके फिर इसे हथेलियों के बीच में गोल गोल कर लेते हैं।
और फिर इसे हम तिल में लपेट लेंगे। और तिल हमारे जब हम तेल में तलेंगे तो निकले ना, इसके लिए हमें हथेलियों के बीच में रख के और अच्छे से दबाते हुए फिर से गोल गोल कर लेना है। तब जब तेल में हम तलेंगे तो निकलेंगे नहीं, कुछ निकल भी जाते हैं। इधर मैं तेल गरम कर ली थी तो मैं जो हमारे अनारसी हैं इसे तल लेती हूँ। हमें आँच को मीडियम रखना है। जब हम अनारसे को तलते हैं, डालते समय आँच हमारा मीडियम रहना चाहिए, आँच धीमा नहीं रहना चाहिए। तो देखिए अनारसे सुनहरे रंग के हो गए हैं और हमें अनारसे को मीडियम से तेज़ आंच में ही तलना है, धीमा आंच में नहीं तलना है। अगर आप धीमा आंच में तलोगे तो ये बिल्कुल कड़े हो जाएंगे, जो टूटेंगे ही नहीं, क्योंकि ये चावल का है तो फिर कड़ा हो जाता है, तो फिर आपको पत्थर से ही तोड़ के खाना पड़ेगा, इतना हार्ड हो जाएगा। इसीलिए इस बात का ध्यान रखिएगा, आंच को मीडियम से तेज़ आंच पे ही रखिएगा। बीच में कभी मीडियम करिएगा तो कभी तेज़ करिएगा, ऐसे करके ही तलना है। देखिए अनारसे कितने फूले फूले बने हैं और सुनहरे रंग के हो गए हैं। मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। और भी जो मैं आटे का लोई बना के रखी हूँ अनारसा, इसे भी मैं तल लेती हूँ। इसी तरह से सभी अनारसे को हमें तल लेना है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों फैमिली के बीच में शेयर कीजिएगा मेरी अनरसा की रेसिपी। तो दोस्तों कमेंट करना मत भूलिएगा कि मेरा अनरसा कैसा बना है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और घंटी को दबा दीजिएगा, जिससे मैं जो भी वीडियो डालूँ आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।